Hello Cancer, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम देखेंगे 16 अगस्त जो है और आप New Moon है उस दिन, तो आइए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं, क्या बताते हैं कार्ड्स आपको। हम्म, cards please guide Cancers. Awareness, rest and rejuvenation, transformation, throat chakra and emotional withdrawal. One more card. Oh, okay, spiritual union. ठीक है, चलिए तो फ़िलहाल जो ये जो New Moon आपके लिए है वो क्या लाने वाला, अवेयरनेस, बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारी समझ, जिन चीज़ों को अभी आपने शायद नहीं देखा था, आपसे हिडन थी, कुछ सच आपको नहीं पता था किसी चीज़ के बारे में, या तो यूनिवर्स आपसे बात कर सकती, चैनल कर सकती मैसेज, आपको कोई मैसेज अपना बता सकती है। ठीक है, तो ये भी हो सकता है आपके मन में अचानक से बैठे बैठे कुछ आ जाए कि अरे ये भी तो होता है और ऐसा भी तो हो सकता है। तो ये चीज़ें जो होती है ना, ये अवेयरनेस, ये, ये आपसे यूनिवर्स बात कर रहा होता है, चैनल कर रहा था आपको मैसेज। ठीक है, ये आपका सोल भी आपसे बात कर सकता है। जब आप हो सकता है कि इस समय पे आप हो सके शांत बैठे, अपने साथ थोड़ा समय बिताए, या तो कोई मैसेज आपको मिल जाए, आप कोई मूवी देख रहे हो, आप फ़ोन चला रहे हो, कुछ स्क्रॉल ही कर रहे हो, ऐसा कोई मैसेज आपके सामने आ गया, आप अचानक से रुक गए, उसको पढ़ने लग गए, इसमें आपको कोई मैसेज मिल जाए, तो कोई कहीं ना कहीं से ये अवेयरनेस, ये यूनिवर्स आपसे बात करना चाहता है, आपको कोई मैसेज पहुंचा सकता है, या तो आपकी अवेयरनेस किसी चीज़ में बढ़ा सकता है। ठीक है, यहाँ पे रेस्ट एंड रिजुविनेशन का कार्ड आया है, तो हो सकता है आपसे कहा जाए थोड़ा सा अपने साथ समय बिताओ, थोड़ा सा शांत मन रखो, ठीक है, काम रहो, कि हो सके कि आप उन चीज़ों को सुन पाओ, समझ पाओ। कभी-कभी क्या होता है, कहते हैं कि जो साइंस है ना वो हमारे आसपास ही हैं, जो साइंस होते हैं, जो, अ, यूनिवर्स जिस भी तरीके से हमसे बात करना चाहता है, हो सकता है कोई मैसेज आप तक पहुंचाना हो जिसकी वजह से वो कह रहे हैं थोड़ा सा अकेले समय बिताओ, थोड़ा शांत समय बिताओ, थोड़ा काम रह लो। ये New Moon चाहता है कि आप थोड़ा सा शांत रहे, काम रहे, अकेले में रहे, ठीक है, खुद की आवाज़ सुने, खुद को, खुद की जो एनर्जीज है उन्हें, उन्हें चार्ज करे। ठीक है, कभी-कभी लोगों के बीच में रह के हमारी जो बैटरी है वो डिस्चार्ज हो जाती है, ठीक, शोर में, लोगों में, तो ये है थोड़ा शांत, रिलैक्स, वो चाहते हैं आपको रिलैक्स कराना। ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन, एक बहुत बड़ा बदलाव ये आपके जीवन में देखने को मिल सकता है New Moon से। मतलब अगर ये आप भी देख लो, मतलब आज से ही, ठीक है, आज 16 है तो आज से ही आपकी लाइफ में कुछ बदलाव आपको देखने को मिल सकता है, या तो आपके जीवन में, अ, सॉरी, आपके अंदर कोई बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। या तो आपके लाइफ में कोई बदलाव दिख सकते हैं या आपके अंदर, ठीक। आप और एनर्जेटिक फील कर रहे होंगे, आपने आज कुछ अच्छा फील किया होगा। अगर कुछ बुरा भी फील किया कि मैंने आज ऐसा थोड़ा सा नेगेटिव फील किया, ये भी इस, इसके, इसके पीछे भी कोई बहुत बड़ा रीज़न होगा, ठीक है। और ये बदलाव लेके आएगा, ये रीज़न ही, ये जो हुआ है ये बदलाव लेकर आएगा, ठीक। अवेयरनेस, अवेयरनेस ऐसी ही बढ़ती है, जब कुछ होता है, प्रॉब्लम फंसते हैं तो हम और चीज़ें जानने की कोशिश करते हैं, क्यूरियोसिटी बढ़ती है, ये क्यों हो रहा है मेरे साथ, इसका सोल्यूशन क्या है। जब आप ये सब ढूँढने निकल जाते हो ना अपने सोल्यूशन, अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन, तो आपकी अवेयरनेस बढ़ती है, क्योंकि सीखते हो उसमें से कुछ। थोड़ा चक्रा आया है, आपसे कहा जा रहा है कि सच बोलना है, ठीक है, सच का साथ देना है, झूठ बिल्कुल नहीं बोलना है, ठीक है। अब सच बोलना है तो उसका मतलब झूठ नहीं बोलना है, ठीक है। झूठ बोलने से क्या होगा, आपका थ्रोट चक्रा ब्लॉक हो जाएगा। और ये भी कहूँगी कि बात बोलो, मन में बात मत रखो, ठीक है। खुद को एकदम बंद करके नहीं रखना, अपनी बातों को अपने मन में ही बस चल रही है बातें, अंदर ही अंदर रख रहे हो, नहीं, बोलो, खुल के बोलो, अपनी बात बोलो, अपना ओपिनियंस रखो, ठीक है। जितना हो सके बातें करो। आपके, आप अलग हो इस दुनिया में, आपकी पर्सनैलिटी अलग है, आपके ओपिनियंस अलग है, आपका परसेप्शन अलग है, तो उन्हें रखा करो, ठीक है। बात करो, कम्युनिकेट करो। कम्युनिकेशन अगर आएगा तो आपके लाइफ में जो प्रॉब्लम शायद चल रही हो वो भी ठीक हो सकती है। अगर आपको लगता है मुझे किसी से कम्युनिकेट करना चाहिए, जैसे या स्पिरिचुअल यूनियन में भी शायद किसी पार्टनर से, तो कर लेना चाहिए। इमोशनल विड्रॉ, ठीक है। जब हम इमोशंस को हटा के काम करते हैं ना तो हमारा काम बहुत अच्छे से होता है, ठीक है। जहाँ एक्सप्रेस करनी है फीलिंग वहाँ एक्सप्रेस करो, लेकिन जहाँ नहीं करनी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ हमें इमोशंस की ज़रूरत नहीं पड़ती, तब जब हम कोई डिसीजन ले रहे होते स्पेशली तब, नहीं तो इमोशंस का बहुत असर पड़ता है, हमारे डिसीजंस कभी कभी गलत भी हो जाते हैं। तो अगर आप कोई काम अगर आगे भी बढ़ने जा रहे हो ना, नई शुरुआत भी करने जा रहे हो ना अपने लाइफ में, तो इमोशंस को थोड़ा कंट्रोल और विड्रॉल कर लो। बहुत इमोशन इन्वेस्ट कर लिया, रो लिए, धो लिए, या फिर कहीं बहुत ज़्यादा मतलब अपना इमोशंस दिया किसी रिलेशनशिप में, इन रिटर्न नहीं मिलना, अब समय आ गया कि विड्रॉल। कभी कभी थोड़ा सा इन चीज़ों से हटना भी पड़ता है। अपने इमोशन जहाँ निकाल रहे हो ना, दे रहे हो, कहीं इन्वेस्ट कर रहे हो, अब थोड़ा सा विड्रॉल, अब वहाँ से अपने मतलब इन्वेस्टमेंट को हटा लो, जो भी इन्वेस्ट किया आपने इमोशंस को, अब वहाँ से हटा लो, ठीक है। ये ज़रूरी है, बहुत बहुत दे दिया, इन रिटर्न नहीं मिल रहा तो अब हटा लो, ज़रूरी है। दूसरा इमोशनल, अब थोड़ा इमोशन से कम, थोड़ा दिमाग से ज़्यादा आप, आप सोचना है। एक ट्रांसफॉर्मेशन मुझे यहाँ पे आप में से कुछ लोग के लिए रिलेशनशिप रिलेशनशिप में भी आता हुआ दिखाई दे रहा है। आप स्पिरिचुअल यूनियन देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड भी आया है। ये तब होगा जब मान लो आप किसी रिश्ते में हो, अगर उस रिश्ते में कुछ प्रॉब्लम चल रही, सेपरेशन में आप दोनों के बीच सही नहीं चल रहा है, तो यहाँ पे आप इमोशंस को हटा के थोड़ा सही से आपको बात करने की जरूरत है। अगर इमोशंस लगाओगे तो चीज़ें गड़बड़ हो जाएगी। ये सोचो अभी इस, इस समय पे मेरा रिश्ता, मेरा रिलेशनशिप बहुत ज़रूरी है, अगर आपके लिए सच में मायने रखता है तो प्लीज़ बात करने की ज़रूरत है। थ्रोट चक्र आया है और आप दोनों को साथ आने की ज़रूरत है। ये भी ये एडवाइस दे रहा, आप लोग ज़रूर साथ आएंगे। यहाँ पे एक कह सकते हैं कि एक अक्लमंदी से एक रिलेशनशिप पे बात करने की ज़रूरत है कि मैच्योर होकर। इमोशनल में लोग गड़बड़ कर जाते हैं, रोते हैं, ब्लेम करते हैं कभी कभी नहीं तुमने मेरे साथ ऐसा किया वैसा किया। ये थोड़ा सा इमोशंस विद हटा के आपको क्या करना है, बात करना है, ठीक है। अपने रिश्ते को, अगर आपके लिए वो रिश्ता इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ बात करिए और चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करिए, ठीक। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है। उसमें भी एक बहुत बड़ा बदलाव है। और जो लोग सेपरेशन में थे भाई आप देख सकते हो आपका यूनियन होने वाला, सिंगल हो तो आपका यूनियन होने वाला है, ठीक है। और अगर साथ में थे तो यहाँ पे आपके लिए एडवाइस आ गई है, अगर आप दोनों के बीच में सच में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो मुझे लगता है इमोशंस को हटा के समझदारी से मैच्योर होके अपने रिश्ते पे दोनों को बैठ के बात करने की ज़रूरत है यहाँ पर। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन। आपको यहाँ पे कहा जा रहा है सतर्क रहना, ठीक है। कुछ भी दुर्घटना हो सकती है यहाँ पे तो सतर्क रहना। अब मैंने पहले स्टार्टिंग में आपसे बोल दिया था कि यहाँ पे इंट्यूशन आ सकते हैं, ठीक है, जैसे चैनल हो सकते हैं मैसेज, तो आप अपने इंट्यूशंस की सुनिएगा। नहीं समझ में आ रहा क्या करना है, ठीक है, आगे नहीं समझ में आ रहा किधर जाना चाहिए, आपके लिए नंबर आया फोर फोर फोर, ये आप प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा एंजल नंबर आपसे क्या कहना चाहता है। जो भी मैसेज मिल रहा है उसको लीजिए। आप में से अगर कुछ लोग यहाँ पर यूनियन में भी आ रहे हैं, यहाँ तो यूनियन है ही, अगर बच्चे के लिए देख रहे थे, ठीक है, प्रेगनेंसी के लिए देख रहे थे, कंसीव करने के लिए, तो यहाँ पे चांसेस बहुत है। फिलहाल यहाँ पे देखा जाए बर्थ, तो एक नई शुरुआत, एक न्यू बिगनिंग, रिलेशनशिप की भी एक न्यू बिगनिंग होते हुए मुझे दिखाई पड़ रही है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ इंट्यूशन से कहा जा रहा है आप अपनी इंट्यूशन पे भरोसा करिए, जब भी किसी प्रॉब्लम में फंसिए, ठीक है, अपने अंतर मन की सुनिए, वो आपको सबसे सही डायरेक्शन देता है, सबसे सही आपको बताता है क्या करना चाहिए कोई भी प्रॉब्लम है। चूँकि यहाँ पे क्वेश्चन आया, मैं इतना ही कहूँगी कि प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आपसे कहा जा रहा है कि क्या करना है, ध्यान रखना है, खुली रखनी है आंखें, कह सकते हैं, ठीक है। या तो हो सकता है, कह सकते हैं प्रेजेंट में रहिए, प्रेजेंट में तो आप प्रॉब्लम को देख पाएंगे और उसको हो सकता है होने से पहले ही सॉल्व कर लिए, ठीक है। या तो अगर प्रॉब्लम पड़े तो आप सही से उसका सोल्यूशन निकाल पाए अपने इंट्यूशन से। इंट्यूशंस आपकी बहुत अच्छे से काम करने वाली है। यहाँ देख रहे हैं मैसेज चैनल हो रहा है, इस समय पे शायद आप अकेले भी रह सकते हो या फिर अभी तक अकेला समय बिताया है आपने, ठीक। तो काफ़ी यूनिवर्स के साथ कनेक्ट हुए हैं। शांत रहना, शांत शांत आपके लिए बहुत ज़रूरी है। कभी कभी इमोशंस का भी तूफान अंदर आया हुआ था, उसको भी शांत करने की बात करें कि अपने इमोशंस को भी शांत शांत रखने की ज़रूरत है, ठीक है। ये आपके लिए एडवाइस है, इसको एडवाइस की तरह लीजिए, आपको बहुत हेल्प करेगा आगे बढ़ने में, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए। Okay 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 okay, miracle. तो कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा जो अनएक्सपेक्टेड है, आपने सोचा नहीं है और ये आपके द्वारा नहीं, मिरेकल्स तो अपने आप होते हैं, ठीक है, ईश्वर करते हैं। तो वो कुछ आपको देना चाहते हैं, आपके लिए क्रिएट करना चाहते हैं, कुछ मिरेकल हो रहा है। अब ये कैसे होगा जब तक विश्वास नहीं रखोगे। विश्वास भी होना बहुत ज़रूरी है ईश्वर के, ईश्वर के ऊपर कि वो मेरे साथ हैं। नहीं रखोगे तो ये कैसे होगा, ठीक है। इस पर विश्वास होना चाहिए कि ये होगा, मिरेकल्स होते हैं, यूनिवर्स होते हैं, वो हमसे बात करते हैं, वो हमें साइंस देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं और उन पर विश्वास रखिए, विश्वास रखिए, ये मैजिक आपके लाइफ में होगा, ठीक है। और अपने इंट्यूशंस की सुनिएगा, पॉजिटिव माइंडसेट लेकर चलिए, आपकी लाइफ में बहुत अच्छा है। थोड़ा सा काम काम रहिए, ठीक है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अ, ये थी आपकी रीडिंग कैंसर। अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.